Hi guys, welcome to Manzil. आज मैं बात करने वाली हूँ स्पेशली Canada Study Visa को लेकर और study visa को रिलेटेड आईआरसीसी मेंबर्स के द्वारा जो न्यू अपडेट आया है या उन्होंने ट्वीट किया था न्यू, उसके बारे में उन्होंने क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी थी रिगार्डिंग कैनेडियन स्टूडेंट्स जो वहाँ जाके पढ़ना चाहते थे, जिन्होंने फाइल लॉन्च की थी या जिनके रिजल्ट्स जो हैं वो डिले आ रहे थे, वो सारे उन्होंने एक ट्वीट में जो था उन्होंने बताया कि क्या क्या न्यू अपडेट आए हैं Canada Study Visa को लेकर। सो, अगर आपकी फ़ाइल भी एम्बेसी में है या फिर आप कनाडा के लिए सोच रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो पर्टिकुलरली इस वीडियो को स्टार्ट करते हुए मैं उन स्टूडेंट्स की बात करूंगी जिन्होंने जिनकी जो फाइल है वो एम्बेसी में इनहेल्ड है या फिर जिनकी लॉज हुई हुई है, प्रोसेसिंग में है। तो उनके लिए जो रिसेंट अपडेट है और डिमांड वो ये है कि सबसे फर्स्ट पॉइंट पे कनाडा ने जो लास्ट ईयर पे जो भी ये चेंजेस की डेवलपमेंट आई थी उसके रिलेटेड बात की। Then उन्होंने अप्रिशिएट किया उन सभी स्टूडेंट्स को जिन्होंने पेशेंटली इस चीज़ के लिए इस चीज़ के साथ डील किया और अपना एक साल या फिर डेफरमेंट या जो भी ये इन्होंने चेंजेस निकाले थे, चाहे ए आई पीज़ को लेकर या फिर पी पी आर को लेकर, बायोमेट्रिक को लेकर या फिर रिसेंटली दोबारा ए I P को लेकर, उसके साथ कोऑपरेट करने के लिए उन्होंने सबसे पहले तो thank thankful थे वो उन स्टूडेंट्स के जिन्होंने कोऑपरेट किया। एंड सेकेंडली जो रिकमेंडेशन है वो जो आईआरसीसी की जो इम्पोर्टेंट है वो उन बच्चों के लिए है जिन्होंने जैन इनटेक से डेफर किया था। सो, जिन्होंने जैन इनटेक से डेफर किया था, नो डाउट चाहे वो उन्होंने मार्च के लिए किया था या फिर मई के लिए किया था, तो उन्होंने कहा है कि जिन भी बच्चों ने कोई भी उनके रीजंस थे किसी भी रिगार्डिंग बट डेफरमेंट ली थी, उनके लिए एक रिकमेंडेशन दी है और ये कहा है कि अपने जो डेफर एलओए है वो जल्द से जल्द जो है वो अपडेट कर दे, उनको इन्फॉर्म कर दें कि हमने जो इस इंटेक के लिए अप्लाई किया था, चाहे वो सितंबर इंटेक के लिए क्यों नहीं अप्लाई किया था, उसमें भी आपने ये मेंशन करना है कि आपने इस इंटेक के लिए अप्लाई किया था और आपने डेफर कर लिया है इस इंटेक के लिए और इस प्रोविंस के इस कॉलेज या यूनिवर्सिटी के लिए और ये हमारा कोर्स है। सो ये बातें आपने जो है वो डेफरमेंट के लिए एलओए जो है जो आप आपको मालूम होगा या आपके एजेंट्स के थ्रू आपको पता होगा, वो आपने जो है अपडेट करना है ताकि वो अकॉर्डिंगली जो है वो प्रोसेस कर सकें और जो ये मई इनटेक है तो उसके अकॉर्डिंगली वो चेंजेस ला सकें कि कितने बच्चों ने डेफर किया है। हालांकि ये बातें उन्हें पता होती है बट फिर भी जो है काफ़ी प्रोसेसेस जैसे नंबर ऑफ या थाउजेंड्स ऑफ फाइल्स जो हैं वो लगती हैं, तो उसके लिए कोई भी कंफ्यूजन या मिस्टेक ना हो जाए, सो आपको एलओए जो है वो अपडेट करने के लिए उन्होंने रेकमेंड किया है। और साथ में ही अपने बैकलॉग्स जो हैं, जिन बच्चों के बैकलॉग्स थे उनको क्लियर करने के लिए भी कहा है, सो that कि वो अगले जिस भी इंटेक के लिए अप्लाई करे तो उनके लिए कोई भी हसल ना क्रिएट हो, क्योंकि पहले ही कोविड नाइन्टीन के लिए के वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम्स हो चुकी हैं। एंड उसके बाद उन्होंने हाईली जो एक एडवाइस दी है, जो हाईली नोटेड एडवाइस दी है, वो उन बच्चों के लिए दी है जिन्होंने अपनी ऑनलाइन क्लासेस लगानी स्टार्ट कर दी थी। अब ऑनलाइन क्लासेस चाहे वो जैन इनटेक के लिए स्टार्ट कर दी थी या सितंबर इनटेक से स्टार्ट कर दी थी, उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। और ये उन्होंने ये कहा है कि जिन बच्चों ने अपनी क्लासेस जो हैं वो लगानी स्टार्ट कर दी थी और उन्होंने डेफरमेंट नहीं की थी, वो अपना एनरोलमेंट जो है वो उनको मेल कर दें या फिर उनकी वेब फॉर्म में जाकर उसको जो एनरोलमेंट है अपना सेंड कर दे I R C I R C C members को, ताकि वो उन स्टूडेंट्स को जिन्होंने ऑनलाइन क्लासेस मतलब कि अटेंड कर कर या फिर अपने डेफरमेंट की चीज़ों को इग्नोर कर कर ये क्लासेस ली थी, तो अपना एनरोलमेंट सेंड करने के लिए उन्होंने प्रेफरेबली ये कहा है कि हमें वेब फॉर्म से जो है अपना एनरोलमेंट सेंड किया जाए, ताकि उनको हाईली प्रायोरिटी पर एक उनके ग्राउंड लेवल पर जब भी उनके फाइनल रिजल्ट्स आएंगे उनको सबसे पहले उनकी हाई प्रायोरिटी जो रखी जाए। सो, यहाँ पे उन्होंने सिर्फ तीन बातें जो थी जाते जाते कही। सबसे पहले उन्होंने हम सब के लिए थैंकफुल नेचर दिखाया, जो हम ऑब्वियसली पता है। सेकंड, उन बच्चों के लिए जिन्होंने डेफरमेंट की थी उनकी एलओए जो है अपडेट करने की रिक्वेस्ट की है और जो एडवाइस दी है जो हाईली नोटेडली उन बच्चों के लिए जिन्होंने ऑनलाइन क्लासेस लगानी शुरू कर दी थी उनको अपने एनरोलमेंट जो है वेब फॉर्म के थ्रू जो है सेंड करने के लिए कहा है। So I think so this is a very important information जिन बच्चों ने ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट की हुई है या जिन बच्चों को नहीं पता इस इंफॉर्मेशन के बारे में, सो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है सेंड कीजिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल भी कर सकते हैं या विजिट भी कर सकते हैं। Thank you.